देखेंगे pathology में very very important topic exam के व्यू से, क्लिनिकल कॉन्सेप्ट्स एंड गवर्नमेंट में जो आपके एग्जाम्स होते हैं उसके हिसाब से, necrosis. ठीक, तो हम लोग एग्जैक्टली देख रहे हैं morphology of irreversible cell injury. जब भी irreversible cell injury होती है तो वह हमको मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस मिलते हैं। हम मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस के बेस पे भी irreversible cell injury को पहचान सकते हैं। तो जहाँ भी irreversible cell injury होगी मतलब वहाँ पर cell death होगा और उस cell death को वहाँ से, अ, उस cell death पे डिफरेंट टाइप की प्रोसेस हो सकती हैं। मैंने आपको बताया था ऑटोलिसिस हो सकता है, ठीक है, इसके अलावा हेट्रोलिसिस भी होता है, अभी बताऊंगा यदि <clears throat> next अभी। इसके अलावा necrosis हमको वहाँ मिलता है, एपोप्टोसिस मिल सकता है एंड इसके अलावा गैंग्रीन हमको मिल सकता है। लेकिन आज हम लोग देखने वाले हैं necrosis, ठीक है। तो जब भी irreversible cell injury होगी, ठीक है, irreversible cell injury, जिस सेल में भी irreversible cell injury होगी, ठीक है, मतलब वहाँ से वो रिवर्स होके नॉर्मल नहीं हो रही है, तो उस सेल में जिसमें irreversible cell injury हुई है, फाइनली वहाँ पर क्या होगा, आपको cell death मिलेगा। और उस डेड सेल में एक प्रोसेस होगी जिसे हम बोलते हैं necrosis. लेकिन एग्जैक्टली उस सेल में necrosis हुई है या नहीं हुई है, उसको पहचानने के लिए उस सेल में कुछ चेंजेस होंगे। यदि वो चेंज हमको मिलेंगे तो वो necrosis है, वो चेंज नहीं मिलेंगे तो वो necrosis नहीं है। तो हमेशा याद रखना necrosis कहाँ पर होगा, irreversible सेल, नॉर्मल सेल है, irreversible cell injury हो गई, सेल डेड हो गया, फिर वहाँ पर क्या होगा, necrosis होगा। और जहाँ भी necrosis होगा, वेरी इंपॉर्टेंटली हमको वहाँ पर इन्फ्लामेशन मिलेगा। ये आपको हमेशा याद रखना है, <clears throat> की नोट है, दिमाग में बैठा लीजिए आप, जहाँ necrosis वहाँ इन्फ्लामेशन। और एक और चीज़ बता दूं आपको, एपोप्टोसिस के साथ आपको, आपको इन्फ्लामेशन नहीं मिलता है, ठीक है। तो necrosis के साथ हमको क्या मिलेगा, इन्फ्लामेशन हमको वहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो डेफिनेशन हम लोग देखते हैं, necrosis is defined focal death या cell death. फोकल मतलब होता है सेल, फोकल डेथ बोलते हैं cell death along with degradation of tissue by hydrolytic enzyme, ठीक है, लिबरेटेड बाय सेल। इंपॉर्टेंटली क्या बोल रहा हूं मैं आपको, यहाँ क्या हो रहा है, फोकल डेथ हो रहा है, cell death हो रहा है, किसके द्वारा, अलोंग विथ क्या मिल रहा है हमको, focal death, cell death along with degradation of tissue. Cell death है और irreversible cell injury हो गई है, cell death हो गई है, साथ में हमको क्या मिल रहा है वहां पर, जैसे cell death होगी तो हमको क्या मिलेगा, टिश्यू में डिग्रेडेशन, क्योंकि सेल क्या बनाती है, टिश्यू बनाती है, तो हमको वहां पर क्या मिलेगा, डिग्रेडेशन मिलेगा। डिग्रेडेशन मतलब उसको, आ, उसको न्यूट्रलाइज या उसको क्या कहना चाहिए, जो सेल है उसको, आ, उसको वहां से क्लीन करना या सेल को ब्रेक करना, सेल को किल करना, सेल डेड तो हो गई है लेकिन उसको रप्चर करना, उसको डाइजेस्ट करना, ठीक है। तो with the degradation of tissue by hydrolytic enzyme, एक एंजाइम के द्वारा क्या होगा, वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के द्वारा क्या होगा, डाइजेशन होगा, ठीक है। और ये जो एंजाइम लिबरेटेड बाय सेल, और इस सेल के द्वारा ही निकलते हैं, accompanied by inflammatory reaction. Very very importantly आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली आपको याद रखना है कि <clears throat> जब भी necrosis होगा तो necrosis क्या है, फोकल डेथ है या cell death, focal death, cell death along with degradation of tissue by hydrolytic enzyme liberated by cell. जो सेल डेड हुई है, जो सेल फोकल डेथ हुई जिसमें, जिस सेल में irreversible cell injury हुई है, वही सेल क्या करेगा, एंजाइम्स को निकालेगा, क्योंकि उसके पास होता है लाइसोसोम, लाइसोसोम में होता है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, और ये एंजाइम क्या करेंगे, सेल का टिश्यू का डिग्रेडेशन करेंगे, ठीक है। एंड विथ क्या होगा, हमको इंफ्लामेटरी चेंजेस मिलेंगे, ठीक है। विथ हमको क्या मिलेंगे, इंफ्लामेटरी चेंजेस हमको मिलेंगे, कॉल्ड necrosis, कॉल्ड necrosis. और जब भी ये होगा, जब भी ये होगा, जब भी ये होगा तो इसमें आपको इंपॉर्टेंटली चेंजेस मिलेंगे। एक मिलेगा हमको क्या, साइटोप्लाज्मिक चेंजेस, और दूसरा मिलेगा हमको protein denaturation, protein denaturation and cytoplasmic changes, अभी आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो डेफिनेशन में आपको ये लिखना है, ठीक। साथ में आपको लिखना होगा चेंजेस। अब ये हो रहा है तो चेंजेस हमको क्या मिलेंगे, two essential changes, cell digestion by hydrolytic enzyme, जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम निकल रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, सेल का डाइजेशन कर रहे हैं, पहली कंडीशन। और दूसरा है डिनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन, क्या होगा सेकेंड, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन होगा, ठीक है। जिस सेल में necrosis होगा वहां पर क्या होगा, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स के द्वारा क्या होगा, डाइजेशन होगा, पहली condition very very importantly. And second क्या है, वहां पर हमको क्या मिलेगा, denaturation of protein, denaturation of protein. और जब भी ये दोनों चीज होती हैं तो, अ, चेंजेस आर मॉर्फोलॉजिकली आइडेंटिफाई। और जब ये दोनों चीज होगी, दो असेंशियल इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म होगी necrosis में, cell digestion by hydrolytic enzyme and denaturation of protein, तो हमको सेल में मॉर्फोलॉजिकल बदलाव मिलेंगे। क्या मिलेंगे, मॉर्फोलॉजिकल बदलाव मिलेंगे। वो बदलाव कैसे होंगे, साइटोप्लाज्मिक चेंजेस हमको मिलेगा एंड न्यूक्लियर चेंजेस हमको मिलेगा। साइटोप्लाज्मिक चेंजेस एंड न्यूक्लियस, मतलब इन दोनों के कारण क्या होगा, साइटोप्लाज्म में हमको चेंज मिलेगा एंड न्यूक्लियस में हमको चेंज मिलेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली आपको याद रखना है कि जब भी necrosis होता है, हमेशा याद रखना necrosis कहाँ होता है आपके, पहले इंपॉर्टेंटली वो होता है irreversible cell injury जिसमें हुई होगी, वहाँ सेल डेड हो गई होगी, उस डेड सेल के ऊपर क्या होगा, necrosis होगा। जब भी necrosis होगा तो वहां पर क्या मिलेगा आपको, आपको इंपॉर्टेंट चीज मिलेगी क्या, cell digestion of hydrolytic enzyme पहली, प्रोटीन डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन मिलेगा एंड एकम्पनीड बाय इंफ्लेमेशन, वहां पर हमको क्या मिलेगा, इंफ्लेमेटरी रिएक्शन। तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको हमेशा याद रखना है, necrosis, cell digestion of, uh, by hydrolytic enzyme, protein या denaturation of protein and inflammation आपको मिलेगा। और जब ये तीनों होता है तो सेल में मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस मिलेंगे और ये जो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस हैं वो हमको साइटोप्लाज्म में मिलेंगे एंड न्यूक्लियस में मिलेंगे और उनको ही हम लोग माइक्रोस्कोप में आइडेंटिफाई करके बता पाएंगे कि यहाँ पर necrosis हुआ है। जब भी हमको साइटोप्लाज्म में जो चेंजेस मिलेंगे बताने वाला हूँ कौन से वाले, एंड जो न्यूक्लियस चेंजेस हमको मिलेंगे वो यदि हमको मिलते हैं सेल में तो इसका मतलब है necrosis हुआ है। वहाँ necrosis क्यों हुआ है? क्योंकि वहाँ की जो सेल है डेड थी, उसके ऊपर necrosis हुआ है। कौन से प्रोसेस से? Enzymatic reaction, D protein denaturation and last है इंफ्लेमेशन। ठीक, ये तीन इंपॉर्टेंट चीज होती है, आपको याद रखना है। तो डेफिनेशन जब भी एग्जाम में आएगी तो आपको लिखना पड़ेगा, जो है necrosis को डिफाइन करते हैं फोकल डेथ या cell death along with the degradation of tissue, ठीक है, बाय, बाय हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, ठीक है, liberated by cell accompanied by inflammatory reaction, ठीक है। फिर क्या बोलेंगे, टू एसेंशियल चेंजेस, मतलब हमको मिलेंगे सेल डाइजेशन मिलेगा एंड प्रोटीन डिनेचुरेशन मिलेगा। और due to this reason, due to this reaction, due to this, uh, process हमको क्या मिलेगा, साइटोप्लाज्मिक चेंजेस मिलेगा एंड न्यूक्लियर चेंजेस मिलेगा। और उसको ही पहचान के हम लोग क्या करेंगे, पहचान पाएंगे कि necrosis हुआ है। जब भी हम आगे हम लोग देखेंगे साइटोप्लाज्मिक चेंजेस, जो साइटोप्लाज्मिक चेंजेस हैं वो एग्जैक्टली ड्यूरिंग necrosis क्या होता है, ठीक है। इसमें जो साइटोप्लाज्म होता है वो हमको दिखता है होमोजिनस, बिल्कुल एक जैसा आपको दिखेगा, मतलब ग्लासी होमोजिनस साइटोप्लाज्म होता है नेक्रोटिक सेल का, जहां पर necrosis हो रही जिस सेल में, ठीक है, यानी ग्लासी दिखता है। सेकंड बात करेंगे, वो हमको जो साइटोप्लाज्म है वो इओसिनोफिलिक होता है। इओसिनोफिलिक क्या होता है उसे जानने से पहले हम बता दें, नॉर्मली जो हमारी सेल होती है वो दो प्रकार के डाई को लेती है, दो प्रकार के डाई को एब्जॉर्ब करती है। जो न्यूक्लियस होता है वो लेता है हीमो हिमेटॉक्सिलिन, हीमो, अ, हिमेटॉक्सिलिन जो है वो लेता है और वो देता है ब्लू कलर, ब्लू कलर देता है, मतलब बेसोफिलिक इन नेचर का होता है, ब्लू कलर से बेसोफिलिक नेचर का होता है। हेमाटॉक्सिलिन जो होता है वो स्पेसिफिक डाई होता है जो न्यूक्लियस एब्जॉर्ब करता है, या न्यूक्लियस को देखने के लिए हमको ये डाई का यूज करना होता है। जो सेकंड होता है वो होता है इओसिन डाई जो होता है, ये जो डाई है ये सेल के साइटोप्लाज्म में जो प्रोटीन ऑर्गेनल्स होते हैं, जितने भी ऑर्गेनल्स हैं प्रोटीन नेचर के होते हैं, वो जो है वो क्या करते हैं, ये इओसिन डाई को एब्जॉर्ब करते हैं और क्या देते हैं, पिंक कलर देते हैं, पिंक या रेड कलर हमें देते हैं, ठीक है, पिंक या रेड कलर देते हैं। तो नॉर्मली आपका जो है सेल जो है उसमें आपको बेसिक डाई मिलता है, ठीक है, बेसोफिलिक होता है, ब्लू कलर दिखता है, न्यूक्लियस दिखता है, लेकिन जो बाकी है वो रेड कलर का दिखता है क्योंकि इओसिन डाई के कारण होता है, ठीक है ना, नॉर्मली ऐसा होता है। लेकिन न्यूक्लियस बहुत छोटा होता है, इसलिए ज़्यादातर ये इओसिनोफिलिक, इओसिनोफिलिक डाई हमको ज़्यादा दिखती है क्योंकि वो बिल्कुल रेड रेड दिखाई पड़ता है, ठीक। लेकिन जिस सेल में necrosis हुआ है, जहां पर necrosis हुआ है, वो सेल की इओसिनोफिलिक जो, अ, प्रॉपर्टी होती है बढ़ जाती है, मतलब उसके इओसिन, इओसिन डाई को लेने की जो प्रॉपर्टी है, एब्जॉर्ब करने की प्रॉपर्टी नॉर्मल सेल की तुलना में बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि जो सेल है उसके अंदर प्रोटीन है, साइटोप्लाज्म में प्रोटीन भरा, प्रोटीनियस मटेरियल पड़ा हुआ है, और ये जो प्रोटीनियस मटेरियल होता है ये ऐसा होता है, ठीक। लेकिन जैसे इसमें necrosis होगी तो ये टूट टूट के छोटे छोटे मॉलिक्यूल में टूट जाएगा प्रोटीन मटेरियल, ठीक है। तो जब ऐसा प्रोटीन होगा तो जो इसके डाई लेने की जो सरफेस होती है वो कम होगी, लेकिन जब ये छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा तो या फैल जाएगा ये टुकड़ों में, तो इसके सरफेस एरिया जो होता है डाई को लेने का बढ़ जाएगा, और सरफेस एरिया डाई को लेने का बढ़ जाएगा तो ज़्यादा मात्रा में डाई को लेगा, ज़्यादा मात्रा में डाई को लेगा तो वो ज़्यादा रेड दिखेगा, ज़्यादा पिंक दिखेगा। मतलब इओसिनोफिलिक जो प्रॉपर्टी होती है नेक्रोटिक सेल की नॉर्मल सेल की तुलना में बढ़ जाती है, क्योंकि जो डाइजेशन के कारण क्या होता है, जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स के कारण क्या होता है, वहाँ पर जो है प्रोटीन डाइजेशन हुआ है एंड प्रोटीन जो डीनेचुरेशन हुआ है उस कारण से जो प्रोटीन है बहुत अधिक फैल गया है और उसकी सरफेस एरिया बढ़ गया है, जैसे लार्ज नंबर में वो क्या होगा, इओसिन को एब्जॉर्ब करेगा और उसकी इओसिनोफिलिक जो प्रॉपर्टी है वो बढ़ जाएगी, किसकी, नेक्रोटिक सेल की। आगे बात करेंगे उसमें हमें क्या मिलेगा, और कभी-कभी वैक्यूलेशन, वैक्यूल फॉर्म हमको मिल सकते हैं साइटोप्लाज्म में, छोटे-छोटे वैक्यूल मिल सकते हैं, बैग लाइक स्ट्रक्चर हमको मिल सकते हैं। और लास्ट है कभी-कभी मिल सकता है डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन। ये डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन क्या होता है? Due to necrosis, due to digestion, due to, आपका डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन, वहां पर साइटोप्लाज्म के अंदर क्या होता है, स्पेसिफिक माइलिन फिगर फॉर्म होते हैं, मतलब माइलिन फिगर फॉर्म होते हैं, ऐसे माइलिन फिगर फॉर्म होंगे। और ये माइलिन फिगर जो होते हैं एग्जैक्टली बने होते हैं किसके, फॉस्फोलिपिड्स के। काहे के बने होते हैं, फॉस्फोलिपिड्स के। और ये जो होते हैं इसके आपके एक स्पेसिफिक जो मॉलिक्यूल है ये क्या करेगा, ये जो मॉलिक्यूल होता है जो फॉस्फोलिपिड्स में होता है, इसमें प्रॉपर्टी होती है एब्जॉर्प्शन या अट्रैक्शन होता है किसके लिए, कैल्शियम के लिए। तो नेक्रोटिक सेल में यदि वो नेक्रोटिक सेल बहुत दिनों तक बॉडी के अंदर रहती है और उसमें माइलिन शीथ है, मैं sorry myelin figure like structure present है, जो काय का बना है, फॉस्फोलिपिड का बना है, तो वो कैल्शियम को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा और यहाँ पर क्या होगा, कैल्शियम आके जमा हो जाएगा। और जब इस एरिया में कैल्शियम आके जमा हो जाता है इस तरीके से नेक्रोटिक सेल में, तो हम उसे क्या बोलते हैं, डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन। ठीक है, नेक्रोटिक सेल में फॉस्फोलिपिड के मॉलिक्यूल में deposition of calcium called dystrophic calcification. अभी आगे जाके हम लोग पढ़ने वाले हैं, डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन शॉर्ट आपको पता होना चाहिए। इस प्रकार से वहां पर कैल्शियम का डिपोजिशन हमको मिल सकता है सेल के साइटोप्लाज्म में, ठीक। तो ये आपको चेंजेस मिलते हैं। होमोजेनस होगा, इओसिनोफिलिक हो जाएगा, वैक्यूल हो जाएगा, इओसिनोफिलिक मोर हो जाएगा, वैक्यूल मिलेगा और डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन को मिलेगा। ड्यू टू किस कारण से? Cellular digestion of hydrolytic enzyme, hydrolytic enzyme के द्वारा सेलुलर डाइजेशन हो जाएगा। सेकंड क्या होगा आपको वहां मिलेगा क्या? Denaturation of protein and inflammation, ठीक। आगे बात करेंगे न्यूक्लियस। न्यूक्लियस जो है बताया था मैंने आपको बेसोफिलिक होता है, ब्लू कलर दे रहा है हमें स्पेसिफिक डाई के संपर्क में आने पर। तो जो न्यूक्लियस है उसमें हमको तीन प्रकार के चेंजेस मिल सकते हैं। पहला हमको मिलता है पेक्नोसिस, पहला हमको मिलता है पेक्नोसिस। पेक्नोसिस को आप कैसे पहचानोगे? पेक्नोसिस में क्या होता है, जो आपका न्यूक्लियस होता है, ठीक है, थोड़ा न्यूक्लियस ऐसा होता है और वो थोड़ा साइज में बड़ा होता है और जो प्रॉपर नॉर्मल होता है, ठीक है ना। लेकिन जहाँ necrosis होता है और वहाँ न्यूक्लियस में यदि पेक्नोसिस हो रही है, पेक्नोसिस की प्रोसेस हो रही है या पेक्नोसिस, पेक्नोसिस चेंजेस हमको मिल रहे हैं, तो जो न्यूक्लियस है वो और सुकड़ेगा तो और डेंस होगा, और सुकड़ेगा तो और डेंस होगा, मतलब फाइनली वो डेंस हो होकर डिसअपियर हो जाएगा। डेंस मतलब एकदम डेंस होकर ऐसा डेंस हो जाएगा, और डेंस होगा, और डेंस होगा, और छोटा होकर बाहर निकल जाएगा। तो जितना अधिक डेंस होगा, जितना अधिक डेंस होगा उसके ब्लू रंग की जो प्रॉपर्टी उतना अधिक बढ़ जाएगा, मतलब जो न्यूक्लियस का जो क्रोमेटिन है और चिपक पास पास में आएगा, और पास पास में आएगा, और पास पास में आएगा, और फाइनली एकदम लास्ट में आपको एक छोटा सा मॉलिक्यूल होगा वो डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये डेंस होकर जो मॉलिक्यूल है डेंस होकर बाहर निकलता है। तो जब भी पिक्नोसिस होगा उसमें न्यूक्लियस क्या हो रहा है, एकदम सुकड़ सुकड़ के एकदम डेंस हो रहा है, मतलब उसमें जो बेसोफिलिक जो ब्लू कलर रंग की दिखने की जो प्रॉपर्टी है वो बढ़ते जा रही है। हो सकता है यहाँ पर क्रोमेटिन दूर दूर है तो थोड़ा फीका कलर दिखेगा, यहाँ पर क्या होगा थोड़ा डेंस होगा थोड़ा डार्क कलर दिखेगा, और डेंस होगा तो और डार्क कलर दिखेगा, और जब फाइनल वो निकलने हो तो एकदम डार्क ब्लू कलर दिखेगा क्योंकि वो एकदम डेंस होते जा रहा है, ठीक है। उसे हम क्या बोलते हैं, पेक्नोसिस बोलते हैं। तो न्यूक्लियस में हमको, अ, डेंसिटी मिल, डेंस होते जाएगा वो आगे और डिसअपियर होगा, पेक्नोसिस कहलाता है। दूसरा होता है कैरियोलिसिस। सेकंड चीज हमको मिल सकता है कभी-कभी, अ, न्यूक्लियस में karyolysis, K A R Y O L Y S, karyolysis. Karyolysis में क्या होता है, जो आपका जो न्यूक्लियस है वो छोटे-छोटे टुकड़े में ऐसे टूट कर फाइनली कैसा हो जाएगा, वो फेड, फेड होते जाता है। धीरे धीरे क्या होता है, वो फेड हो जाता है, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट कर निकल जाता है, ठीक है ना। ऐसे बिंदी बिंदी टूट कर छोटे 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 टुकड़ों में, इतना अधिक वो छोटे टुकड़ों में टूट जाता है कि वो न्यूक्लियस दिखना बंद होने लगता है, आपको क्या दिखेगा, फैट हो जाएगा, ऐसा लगेगा। तो इसे ही हम क्या बोलेंगे, कैरियोलिसिस बोलेंगे। एंड कैरियोरिएक्सिस जो होता है, इसमें जो न्यूक्लियस होता है छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में टूटता है, छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में टूट जाएगा। आपको याद रखना है, जब भी कैरियोलिसिस हो रहा है उसमें हमको जो न्यूक्लियस है छोटे-छोटे टुकड़ों में या फ्रेगमेंट्स में टूटेगा और टूट कर वो डिसअपियर हो जाएगा, वो है कैर, मतलब फ्रेगमेंट्स में न्यूक्लियस टूट रहा है तो कैरियोरिएक्सिस। वो बिल्कुल स्मॉल एक प्रकार से हम बोलेंगे वो, वो धीरे धीरे कैसा हो जाएगा, वो डिसअपियर होने लगेगा, वहाँ से फेड होने लगेगा, तो हम उसे बोलेंगे क्या, कैरियोलिसिस, ठीक है। और यदि वो डेंस होकर मूव, वो डेंस होकर बाहर निकल या डिसअपियर हो रहा है तो हम उसे बोलेंगे पिक्नोसिस। तो तीन ये मिलता है, पिक्नोसिस, कैरियोलिसिस, कैरियोरिएक्सिस, तीन इंपॉर्टेंट आपको चेंजेस मिलते हैं काय में, necrosis में, काय में, न्यूक्लियर चेंजेस में। और ये दोनों चेंजेस हमको क्यों मिल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर क्या हो रहा है, cell digestion by hydrolytic enzyme, protein denaturation and due to inflammation, ये तीनों कारण से होता है, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ हमको वहाँ मिलती है। तो जहाँ पर भी necrosis होता है, ठीक, वहाँ पर क्या है, उनको जो necrosis को प्रोड्यूस करने के जो कॉज हैं वो कौन-कौन से, वो देखना पड़ेगा। अभी हमने एक बार डेफिनेशन ही पूरी देखी है, ये क्या होता है, चेंजेस बताया मैंने आपको, ये पूरा बताया डेफिनेशन ही एक प्रकार से। लेकिन अगर देखें कॉज, necrosis के क्या कॉज है, necrosis के कॉज लिखना चाहते हैं आप तो ये याद रखें कि आपने जो cell injury मेरी पढ़ी है, वीडियो देखा होगा, उसमें मैंने जितने भी कॉज बताए हैं पूरे के पूरे वही कॉज आपको यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना चाहिए, बिल्कुल वही आप यहाँ लिख देंगे तो वो कॉज ऑफ necrosis हो जाएगा। तो necrosis के कॉज के लिए, necrosis क्या है, irreversible cell injury पे होने वाला necrosis है, मतलब irreversible cell injury हो रही है तभी तो वो necrosis हो रहा है। तो उसे पैदा करने के, उसे प्रोड्यूस करने के लिए जो कॉज है वही होंगे जो मैंने आपको बताया था, hypoxia, ischaemia, physical changes, chemical changes, microbial, immunological and जो एक्स्ट्रा ही बताया उनको आप पूरा यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना है, उसको अपन रिवाइज नहीं करेंगे। तो जो कॉजेज हैं आप उसको cell injury वाले जो कॉज बताएँ बिल्कुल वहाँ से आप ले लीजिए, ठीक है, वहाँ अच्छे से मैंने उसको एक्सप्लेन किया है। आगे बात करेंगे types of necrosis, types of necrosis, ठीक है। टाइप्स ऑफ necrosis में हम जो बात कर रहे हैं, पहली है ये एग्जैक्टली पाँच टाइप की necrosis होती है, फाइव टाइप ऑफ necrosis होता है, पाँच टाइप का, इंपॉर्टेंटली आपको रखना है, पाँच टाइप की necrosis होती है। पहली है कोएगुलेशन, कोआगुलेटिव necrosis, पहली है coagulative necrosis, very very important है, गवर्नमेंट जॉब में, एग्जाम में, शॉर्ट नोट्स में आ सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन में आ सकता है, पूरा necrosis लॉन्ग क्वेश्चन में आ सकता है, जो टाइप्स है वो शॉर्ट नोट्स में आ सकते हैं, कोआगुलेटिव necrosis. दूसरा है लिक्विफैक्शन necrosis, लिक्विफैक्शन necrosis. तीसरा है caseous necrosis, caseous necrosis. Next है फैट necrosis और लास्ट है फिब्रिनॉइड necrosis, फिब्रिनॉइड necrosis.
Fibrinoid necrosis, fat necrosis, caseous necrosis, liquefaction necrosis and coagulative necrosis. Coagulative necrosis, liquefactive necrosis, caseous necrosis, fat necrosis and fibrinoid necrosis, पांच इंपॉर्टेंट टाइप की necrosis यहाँ पर होती है। ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है, ठीक है। इससे आगे करने से पहले, जो हम टाइप्स को पढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो हम सेल डाइजेशन की बात कर रहे हैं बाय हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, ठीक है, यहाँ तो होता है, तो जो सेल डाइजेशन होता है यहाँ एग्जैक्टली दो तरीके से हो रहा है। एक तो सेल के अंदर का जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है वो निकल के आता है और सेल को डाइजेस्ट कर देता है, ठीक है, क्योंकि सेल के अंदर होता है लाइसोसोम, लाइसोसोम के अंदर भरे होते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, और वो जो एंजाइम्स होते हैं उसमें सेल के एवरी पार्ट के लिए स्पेसिफिक एंजाइम होते हैं, न्यूक्लियस के लिए, गोल्जी अपरेटस के लिए, राइबोसोम के लिए, सेल में सबके लिए एंजाइम्स होते हैं, वो जाके उसको डाइजेस्ट कर देते हैं। इसके अलावा ये जो सेल डाइजेशन करने के लिए एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म वहाँ पर और होती है, जब उस सेल का, उस सेल का जो एंजाइम है उस सेल को डाइजेस्ट करता है तो हमने इसको, हम इसे बोलते हैं ऑटोलिसिस। इसे एग्जैक्टली क्या बोलते हैं, जब कोई सेल है उसके निकल के एंजाइम आएगा उसे बोलेंगे ऑटोलिसिस बोलते हैं। लेकिन यहाँ ऑटोलिसिस तो हो रहा है, लेकिन साथ में यहाँ पर हो रहा है हेट्रोलिसिस भी हो रहा है। ये हेट्रोलिसिस क्या है, ठीक है, सेल डाइजेशन के लिए ऑटोलिसिस भी हो रहा है, मतलब खुद का एंजाइम निकल के आ रहा है तो डाइजेस्ट कर रहा है, ऑटोलिसिस हो गया। लेकिन सेकंड जो है वहां पर हमको हेट्रोलिसिस भी मिलता है। वो क्या होता है, हेट्रोलिसिस वो होता है कि जब भी बॉडी में जहां पर भी necrosis हो रही है या जहां पर भी cell injury हो रही है वहां पर कहीं ना कहीं इन्फेक्शन है, ठीक है, कोई ना कोई कॉज तो है, तो cell injury हो रही है, डेड सेल हो रही है, और वो डेड सेल जो होती हैं वो बॉडी के लिए क्या हो जाती हैं, एंटीजन हो जाती हैं, क्योंकि डेड सेल जो है या वो हमारी बॉडी की नॉर्मल सेल नहीं है, तो हमारी बॉडी के लिए क्या हो जाती है, वो एंटीजन हो जाती है। तो जब भी हमारी बॉडी में कोई भी एंटीजन आता है तो उसको मारने के लिए सबसे पहले जो हमारी बॉडी के जो डिफेंस सेल्स होती हैं, जिसका नाम होता है डब्ल्यूबीसी या ल्यूकोसाइट्स हम बोलते हैं, जिसमें हम बोलते हैं न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट्स जो होती हैं, ये क्या होती हैं, न्यूट्रोफिल्स जो है, मोनोसाइट्स जो है या डब्ल्यूबीसी है, जो ल्यूकोसाइट सेल है, वो वहाँ पहुँचती हैं और वो वहाँ पहुँचने के बाद वो भी रिलीज करती हैं स्पेसिफिक टाइप के एंजाइम्स, और वो जो स्पेसिफिक टाइप के एंजाइम्स रिलीज करती है वो एंजाइम जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं सेल डाइजेशन के लिए। तो जब जो नेक्रोटिक सेल का डाइजेशन उस सेल के अंदर के लाइसोसोम एंजाइम के हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के द्वारा होता है तो ऑटोलिसिस बोलेंगे। लेकिन उसी सेल का डाइजेशन यदि आपके ल्यूकोसाइट से निकलने वाले एंजाइमेटिक प्रोसेस से होता है या ल्यूकोसाइट के द्वारा उस सेल का डिस्ट्रक्शन होता है, डाइजेशन होता है, तो हम उसे बोलते हैं हेट्रोलिसिस। तो ये है हेट्रोलिसिस और जो है ऑटोलिसिस। ये दो प्रोसेस के द्वारा क्या होता है, सेल का डाइजेशन मिल सकता है ड्यूरिंग necrosis.
ठीक है ना। जब भी कोई भी आपकी बॉडी में डेड सेल होती है तो उसमें दो टाइप की आपको एंजाइमेटिक प्रोसेस मिलती है, ऑटोलिसिस वाला एंड हेट्रोलिसिस वाला आपको मिलता है। तो यहाँ पर आपको हेट्रोलिसिस भी मिलेगा, ठीक है। फाइनली वो क्या करे, चेंजेस आपको लेके आएगा, ठीक है। तो ये पांच वैरायटी है, पांच टाइप्स हैं किसके, necrosis के। पहला हम देखते हैं first coagulative necrosis. Coagulative necrosis क्या है? Most commonest type of necrosis, underline कर लें, गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। सबसे कॉमनेस्ट टाइप की necrosis पूरी बॉडी में सबसे कॉमन टाइप की necrosis कौन सी होती है? कोएगुलेटिव necrosis होती है। कौन सी होती है? कोएगुलेटिव necrosis होती है। और जो कोएगुलेटिव necrosis है ये क्या एग्जैक्टली इसमें क्या हो रहा है, कॉज वही है, इरिवर्सिबल फोकल इंजरी, मतलब cell death हो रही है due to sudden cessation of blood flow या इस्कीमिया। मेन क्या है, जो कोएगुलेटिव necrosis क्या हो रही है, अचानक से बॉडी में इस्चेमिक, बॉडी के किसी भी पार्ट में यदि इस्चेमिक कंडीशन बन जाती है, अचानक से ब्लड की सप्लाई कम होती है, ब्लड सप्लाई नहीं होगी तो ऑक्सीजन नहीं जाएगा, ब्लड सप्लाई नहीं होगी तो आरबीसी नहीं जाएगी, आरबीसी नहीं जाएगा तो हीमोग्लोबिन नहीं जाएगा, हीमोग्लोबिन नहीं जाएगा तो ऑक्सीजन नहीं जाएगा, क्योंकि आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को लेके जाता है। तो ब्लड नहीं जा रहा है तो आरबीसी नहीं, आरबीसी नहीं तो हीमोग्लोबिन नहीं, हीमोग्लोबिन नहीं तो ऑक्सीजन नहीं, और ऑक्सीजन नहीं तो वहां पर हीमोग्लोबिन नहीं, हीमोग्लोबिन नहीं तो ऑक्सीजन नहीं, और ऑक्सीजन नहीं तो वहां पर हाइपोक्सिया हो जाएगा। एंड फाइनली वहां पर क्या होगा, irreversible cell injury हो जाएगी। और वो जो irreversible cell injury है वो एग्जैक्टली क्या प्रोड्यूस करती है, कोएगुलेटिव necrosis प्रोड्यूस करती है। इसके अलावा bacterial infection and chemical infection, bacteria के infection, chemical infection and ischaemia, मतलब सडन डिक्रीज हो जाएगी, सडन लॉस हो जाएगा या सडन डिक्रीज हो जाएगी क्या, ब्लड सप्लाई, ये सब प्रोड्यूस क्या करते हैं आपके कोएगुलेटिव necrosis प्रोड्यूस करता है, ठीक है। जब भी कोएगुलेटिव necrosis होती है तो इफेक्टेड ऑर्गन क्या है, मोस्ट कॉमनली जो आपको है वो मिलता है कहाँ पर, हार्ट में मिलता है, हार्ट में, स्प्लीन में मिलती है आपको, किडनी में मिलती है आपको, एड्रिनल ग्लैंड्स में मिलती है। इंपॉर्टेंटली आपको याद रखना है कि इफेक्टेड मोस्ट कॉमन जो कोएगुलेटिव necrosis है वो हमको कहाँ मिलती है, हार्ट में, किडनी में, स्प्लीन में एंड क्या है, एड्रिनल ग्लैंड में। Very very most most important question है गवर्नमेंट का, कोएगुलेटिव necrosis हमको कौन से ऑर्गन में मिलती है, heart, kidney, spleen and adrenal gland में मिलती है। इसके अलावा बात करेंगे हमको मिल सकती है कहाँ पर, थर्मल इंजरी, थर्मल इंजरी होगी तब हमको मिल सकती है, जहां पर थर्मल इंजरी होगी। इसके अलावा हार्ट मतलब है मायोकार्डियल इंफ्राक्शन, इस पर से बात करेंगे मायोकार्डियल इंफ्राक्शन, जिसमें क्या होता है, ब्लड सप्लाई कैसी हो जाती है, जीरो हो जाती है, मतलब जब हार्ट की ब्लड सप्लाई जीरो हो जाए, हार्ट की मसल की ब्लड सप्लाई जीरो हो जाए, तो वहां पर हमें क्या मिल सकता है? कोएगुलेटिव necrosis हमको मिलेगा। मतलब मायोकार्डियल इंफ्राक्शन में हमको हार्ट में कोएगुलेटिव necrosis मिलता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट अंडरलाइन कर लें, हार्ट में मायोकार्डियल इंफ्राक्शन होता है तो हमको वहां कौन सी necrosis मिलेगी? कोएगुलेटिव necrosis हमको वहां पर मिलती है। इसके अलावा बात करेंगे most commonly tuberculosis in all organ with hypoxic cell death, मतलब बॉडी में कहीं भी ट्यूबरकुलोसिस हो जाए और ट्यूबरकुलोसिस के साथ यदि हमको वहां पर हाइपॉक्सिक कंडीशन मिलती है, ठीक है, मतलब एक सेल है और उस सेल की डेड हुई है, डेथ हुई है या वो डेड सेल हो गई है ट्यूबरकुलोसिस विथ हाइपॉक्सिक कंडीशन के कारण, हाइपॉक्सिक, हाइपॉक्सिक मतलब ऑक्सीजन की कमी, उस सेल के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाए और वहाँ ट्यूबरकुलोसिस हो जाए तो हमें क्या मिलेगा? वहां पर मिलता है बॉडी में कहीं पर भी ट्यूबरकुलोसिस हो जाए विथ हाइपॉक्सिक ट्यूबरकुलोसिस के कारण क्या मिलती है? Cell death. Important point, tuberculosis के कारण क्या मिलता है? cell death मिलता है, डेड सेल हो जाती है, cell death हो जाती है, हाइपॉक्सिक कंडीशन के साथ मिलती है, वहां पर हमें क्या मिलेगा? कोएगुलेटिव necrosis मिलेगी। लेकिन, लेकिन सीएनएस, सीएनएस को छोड़ के बॉडी में कहीं भी ट्यूबरकुलोसिस हो जाए तो वहां हमको क्या मिल जाएगा? कोएगुलेटिव necrosis, लेकिन सीएनएस में नहीं होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गवर्नमेंट जॉब का। तो tuberculosis in all organs with hypoxic cell death except CNS, except CNS, CNS को छोड़ के बिल्कुल ऐसे कैसा क्वेश्चन आ जाता है, tuberculosis in all organs with hypoxic cell death except CNS, ये हमें कहाँ मिलेगा? कोएगुलेटिव necrosis में हमको मिलता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। आगे बात करेंगे पैथोलॉजिकल चेंजेस, ग्रॉसली हम बात करते हैं। तो हमने बात की थी जब भी pathology की बात करेंगे तो हमको उसमें pathology चेंजेस देखना पड़ेगा, ग्रॉसली होता है एंड माइक्रोस्कोपिक होता है। पहले हम देखते हैं ग्रॉसली। तो फोकाई मतलब cell, cell of coagulative necrosis early stage, early stage में जो कोएगुलेटिव necrosis होता है, अर्ली स्टेज में जो कोएगुलेटिव necrosis होती है उसमें हमें क्या मिलेगा? जो आपकी सेल होगी वो कैसी होगी? स्लाइटली स्वेलन हो, स्वेलन होगी, उसमें पेल होगी। कैसी होगी? स्लाइटली पेल होगी एंड कैसी होगी? उसमें स्वेलन होगी। जो सेल है स्वेल, स्वेल दिखेगी हमको एंड स्लाइटली पेल हो जाएगी वो, ठीक है ना। अगला है प्रोग्रेसिव स्टेज की बात करेंगे तो वो येलोइश कलर की हो जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी, श्रंकन हो जाएगी। जो सेल है necrosis जो हो रही है वो येलो कलर की दिखेगी हमको, सॉफ्ट हो जाएगी, श्रंक, श्रिंक हो जाएगी, श्रंकन हमको दिखेगी।
यदि हम ग्रॉसली देखते हैं तो इनिशियल स्टेज में क्या दिखेगी, पेल दिखेगी और स्लाइटली स्वोलन मिलेगी। जैसे प्रोग्रेस हो जाएगी तो वो कैसी होने लगेगी, वो येलो कलर की होने लगेगी क्योंकि उसमें डाइजेशन हो रहा है, प्रोटीन मटेरियल ज़्यादा बन रहा है। सेकंड क्या बात करें, सॉफ्ट हो जाएगी, वो अंदर के जो मटेरियल है वो डाइजेस्ट हो जाएंगे एंड सुकड़ जाएगी, ठीक है, श्रंक हो जाएगी। ये हमको मिलता है ग्रॉसली में। माइक्रोस्कोपिक देखेंगे हम लोग तो cell are converted into tombstone. Tombstone <clears throat> कैसे दिखते हैं हमको, टॉम स्टोन दिखते हैं, मतलब जो सेल होती है ऐसी जमी होती है, सेल आपस में जुड़ी होती है, टिश्यू बनाती है, ठीक है ना। तो ये हमको एक टॉम स्टोन जैसी दिखाई पड़ती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम का, T O M B tombstone, ठीक है। वो लाइक हमको स्ट्रक्चर दिखता है, मतलब इसके अंदर जो भी मटेरियल थे बिल्कुल वो होमोजीनस हो गए हैं, कुछ आपको दिख नहीं रहे और वो एक के ऊपर एक रखी हुई है। यदि नेक्रोटिक सेल बहुत दिन तक रह जाती हैं कोई टिश्यू में तो वो आपको ऐसी दिखाई पड़ेगी, ठीक है ना। अंदर कुछ नहीं होगा, डाइजेस्ट हो जाएगा सब मटेरियल, डिसअप अंदर के सब ऑर्गेनेल कैसे हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे, बिल्कुल होमोजेनियस दिखेगा और वो एक के ऊपर एक जमी दिखेंगी, इसे हम बोलेंगे टॉम स्टोन देख बोलेंगे। इसके अलावा but outer line of cell are retained, तभी तो हमको टॉम स्टोन दिख रही है, ठीक है ना। कैसा मिलेगा हमको यहाँ पर, जो आउटर लाइन होगी, जो सेल मेम्ब्रेन होगी वो कैसी होगी, रिटेन होगी, इसलिए हमें क्या दिख रहा है, वो टॉम स्टोन जैसे दिखेगा, ठीक है। But their cytoplasmic and nuclear detail are lost. मैंने आपको बोला अंदर अंदर कुछ नहीं मिलेगा आपको, सेल में, सेल के अंदर कोई भी कुछ नहीं है, कोई ऑर्गेनेल नहीं दिखेगा, कोई न्यूक्लियस नहीं दिखेगा, क्योंकि इसमें क्या हो गया है, प्रोटीन डिनेचुरेशन हो गया है, जिस कारण से एंड जो एंजाइमेटिक रिएक्शन कारण क्या हो गया है, साइटोप्लाज्म में एंड न्यूक्लियस में हमको क्या मिल रहा है, चेंजेस मिल रहा है, ठीक है। फिर है नेक्रोज्ड सेल आर स्वेलन मिलेगी, अपीयर मोर इओसिनोफिलिक, बताया था मैंने आपको, जब भी नेक्रोटिक सेल की बात करेंगे वो इओसिन डाई के लिए बहुत अट्रैक्टिव हो जाती है। क्यों हो जाती है, क्योंकि वह प्रोटीन मटेरियल क्या हो जाता है, फैल जाता है, सरफेस एरिया बढ़ जाता है, इओसिनोफिल डाई को ज़्यादा मात्रा में एब्जॉर्ब करता है। इंफ्लामेटरी इन्फिल्ट्रेशन आपको मिलेगा, मैंने आपको बताया जहां भी necrosis होगा, मतलब सेल डेड है तो necrosis हो रही है, तो वो डेड सेल जो है हमारी बॉडी के लिए एंटीजन हो जाएगी, तो उसको मारने के लिए, उसको न्यूट्रलाइज करने, उसको किल करने के लिए हमारी बॉडी की डिफेंस सेल्स वहां जाएंगी और अंदर घुस जाएंगी। तो आपको हो सकता है नेक्रोस सेल में क्या मिले, आपको वहां पर डब्ल्यूबीसी मिले, ल्यूकोसाइट्स मिले, मतलब हमको न्यूट्रोफिल मोनोसाइट्स आपको वहाँ मिल सकते हैं। तो इन्फिल्ट्रेशन मतलब होता है वहां पर आपको ल्यूकोसाइट सेल्स मिलेंगी, माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो आप। इसके अलावा है डेड सेल आर फैगोसाइट्स मिलेंगी, जो वहां पर आपकी ल्यूकोसाइट्स गई हैं, जो आपकी डब्ल्यूबीसी सेल्स गई हैं, उनका काम क्या क्या होता है, फैगोसाइट करके सेल को किल करना। तो कई जो है, कई डेड सेल्स जो होंगी वो डब्ल्यूबीसी के अंदर होंगी, मतलब फैगोसाइट्स फॉर्म में होंगी, ठीक है। तो डेड सेल्स आर फैगोसाइटेड होंगी, मतलब ल्यूकोसाइट्स के द्वारा तो क्या किया गया है, फैगोसाइट किया गया है। एंड सेल डेब्रिस आपको मिलेंगे ग्रेन्युलर एंड फ्रेगमेंट फॉर्म में, आपको सेल के छोटे छोटे टुकड़े मिलेंगे ग्रेन्यूल्स फॉर्म में या फ्रेगमेंट फॉर्म में, ठीक है। तो जब भी आप नेक्रो सेल को देखेंगे तो स्वेलिंग दिख सकती है, मोर इओसिनोफिलिक दिखेगी, इंफ्लेमेटरी इन्फिल्ट्रेशन मिलेगा आपको, वहाँ पर डब्ल्यूबीसी मिलेंगी। डब्ल्यूबीसी जो है वो फैगोसाइट सेल्स को फैगोसाइट मतलब डेड सेल को फैगोसाइट करी होंगी और इस सेल डेबरी मिलती है तो ग्रेन्युलर एंड फ्रेगमेंट के रूप में हमको मिलता है, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं, दो चीजें हमको मिलना ही है उसमें, साइटोप्लाज्म में हमको क्या मिलना है, होमोजीनियस होगा, बताया था मैंने आपको, और इओसिनोफिलिक होगा, देन नॉर्मल की तुलना में ज़्यादा इओसिनोफिलिक होगा। और न्यूक्लियस की बात करेंगे तो हमको उसमें पेकनोसिस मिल सकती है, कैरियोलिसिस मिल सकता है, कैरियोरिएक्सिस मिल सकता है, जिसको मैंने पहले बता चुका हूँ। पेकनोसिस, कैरियोरी, कैरियोलिसिस एंड कैरियोरिएक्सिस, ये आपको मिलेगा उसमें, किसमें, न्यूक्लियस में चेंजेस मिलेगा। तो ये आपको याद रखना, ये चेंजेस आपको बहुत कॉमनली तो मिलना ही है, आपको necrosis में मिलना है, क्योंकि necrosis में आपको ये साइटोप्लाज्मिक एंड न्यूक्लियर चेंजेस आपको तो मिलते ही है, ठीक है। तो ये आपकी है coagulative necrosis, very very important है गवर्नमेंट जॉब के हिसाब से, गवर्नमेंट जॉब में जो क्वेश्चन होता है उसके हिसाब से, एंड एग्जाम के व्यू से भी आपको ये आना चाहिए। जो इसके आगे, आगे के जो टाइप्स है उनको भी आगे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज हमने देखा है पहला कोएगुलेटिव necrosis.